क्रिकेट की शुरुआत सोलहवीं शताब्दी में अंग्रेजों के द्वारा की गई थी और इन्हें क्रिकेट का जन्मदाता माना जाता है। क्रिकेट भारत में खेला जाने वाला सबसे लोकप्रिय खेल है, जिसे बल्ले और गेंद की मदद से खेला जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि बल्ले को कैसे बनाया जाता है और कैसे बल्ला तैयार होने के बाद हमारे देश के बड़े बड़े खिलाड़ी जैसे महेंद्र सिंह धोनी और विराट कोहली इससे बड़े बड़े छक्के मारते हैं। आज हम आपको दिखाते हैं कि मामूली सा दिखने वाला लकड़ी का ये फट्टा कैसे बल्ले के रूप में तैयार किया जाता है। लकड़ी का ये फट्टा लिया गया है जिसे बागड़ कहा जाता है और ये जो मशीन आपको दिख रही है इसे आरा मशीन कहा जाता है। इसी मशीन की सहायता से इस लकड़ी को काट कर बैट का शेप दिया जाएगा। फर्मे की सहायता से बल्ले के ऊपरी और निचली सतह को चिन्हित किया जाता है, जिसे बाद में आरा मशीन की सहायता से काटा जाता है। रंदा मशीन की सहायता से हैंडल वाले हिस्से को घिसकर शेप दिया जाता है, जिसे बल्ले के ऊपरी हिस्से में इसे जोड़ा जाएगा। इसके बाद हत्ते को फेविकॉल की मदद से चिपकाया जाएगा और इसे धूप में 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दिया जाएगा। अब यह बल्ला सूख चुका है और इस मशीन की सहायता से बैट के गल में काटे जा रहे हैं। इससे हत्ते को गोलाई का शेप दिया जाता है। अब बनवाई मशीन की सहायता से बल्ले के निचले हिस्से की परत को साफ किया जाएगा। इस मशीन पे हाथ कटने का बहुत ज्यादा खतरा होता है, इसलिए इसमें बहुत ही सावधानी और कुशलता से काम किया जाता है। पूरा शेप में आने के बाद हत्ते में बिल्कुल लचक नहीं आएगी। इस मशीन की सहायता से बल्ले के बाहरी खुदरी परत को घिसा जाएगा और इसे हल्का किया जाएगा और इसके बाद बल्ले के ऊपर रेगमार्ग किया जाता है। दोस्तों, यही सारा काम पहले हाथों की मदद से किया जाता था और मजदूरों का बहुत समय खराब होता था, लेकिन आज इन बड़ी-बड़ी मशीनों की सहायता से यही सारा काम बड़ी ही आसानी के साथ कम समय में हो जाता है। इस काम में इतनी ज्यादा धूल उड़ती है कि आपका पूरा शरीर धूल से भर जाता है। दोस्तों, अभी इस बल्ले का सिर्फ 50 से 60% काम हुआ है। ये सब होने के बाद ये बल्ला डिजाइन होने के लिए किसी और जगह ले जाया जाता है, जहां पे मशीन की सहायता से इसके ऊपर डिजाइन किया जाता है। ये जो मशीन आपको दिख रही है, इसकी सहायता से 70 से 80 प्रकार के डिजाइन कर सकते हैं। अभी इस बल्ले को और घिसाई करके हल्का किया जा रहा है, जिससे खेलने के समय हाथों में अच्छे से ग्रिप बनी रहे, जिससे आप एक हाथ से भी लंबे लंबे छक्के मार सकते हैं। और पूरी घिसाई होने के बाद बल्ले के ऊपर विदेश से लाई गई इंग्लिश टेप लगाई जाती है और इसके बाद बहुत ही कुशलता के साथ बल्ले के हत्ते के ऊपर रबड़ चढ़ाई जाती है, जिससे हाथों में अच्छी ग्रिप बन सके। सारा काम खत्म होने के बाद इस बल्ले के ऊपर ब्रांडिंग की जाती है और ये भारत के अलग-अलग शहरों में इसकी बिक्री के लिए भेजा जाता है।
जैसा आपको स्टार्टिंग में दिखा था, एक सिर्फ लकड़ी का मामूली सा फट्टा था ये, और वो अब ले चुका है बैट की शेप, जैसा कि आपको दिख रहा है यहाँ पे।
और इसी बैट से ना हमारे ना इंटरनेशनल प्लेयर और हमारे इंडियन प्लेयर्स ना लंबे लंबे छक्के चौके मारते हैं।
तो हम हैं राहुल स्पोर्ट्स, जो ये बैट बनाते हैं और ऑल ओवर इंडिया सप्लाई करते हैं। हमारा एड्रेस लिख लीजिए, Surajkund road, new Hanumanpuri, Meerut. Phone number लिख लीजिए seven zero six zero three zero six double seven zero.
और कौन
हमें सुबह नौ बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक कभी भी फ़ोन कर सकते हैं, Monday to Saturday, Sunday off रहता है।
और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप व्हाट्सएप करिए, और अगर आप यहाँ इनके गोडाउन पे अगर डायरेक्ट विजिट करना चाहें तो आप यहाँ विजिट भी कर सकते हैं,
कभी भी विजिट कर सकते हैं आप, Monday to Saturday, Sunday हमारा Off रहता है।
Monday to Saturday. और मैं रिक्वेस्ट करूंगा भाई गाइस, वीडियो अगर आप देखते हैं तो अननेसेसरी आप ना इनको कॉल करके परेशान मत करिएगा।
हाँ हाँ, परेशान ना करें प्लीज़।
अगर आपकी जेन्युइन क्वेरी हो, आपको जेन्युइनली अगर बैट खरीदना हो तो इनको कॉल करके इनसे बात करिएगा।
बैट आप हमसे चाहे जितना खरीद सकते हैं, वन पीस से लेकर थाउजेंड पीस तक।